Hello my dear friends, मैं विवेक कुमार आप सभी का अपने YouTube चैनल UV Competitions में स्वागत करता हूं। साथियों मेरे राजस्थान हाई कोर्ट ने RAS pre exam 2021 को लेकर एक बड़ा फैसला दिया है। RAS pre exam 2021 का जो रिजल्ट है उसको राजस्थान हाई कोर्ट ने रद्द कर दिया गया है। राजस्थान हाई कोर्ट के इस फैसले से राज्य सरकार और RPSC को बड़ा झटका लगा है। साथियों मेरे आरएस की मुख्य परीक्षा का आयोजन जो कि हाल ही में 25 व 26 फरवरी 2022 को होने वाला था, उसकी समय सारणी भी जारी कर दी गई थी RPSC के द्वारा, और इस समय ये ब्रेकिंग न्यूज आना RPSC के लिए एक बड़ा झटका है। साथियों मेरे RAS भर्ती परीक्षा 2021 जिसका कि रिजल्ट जो था परिणाम होगा रिवाइज। साथियों मेरे न्यायालय ने आदेश दे दिए, इससे मुख्य परीक्षा के लिए अतिरिक्त समय मांगने वाले अभ्यर्थियों को बड़ी राहत मिल गई है। अभ्यर्थी बार-बार जो कि मेंस एग्जाम के लिए, मेंस एग्जाम की डेट को चेंज करने के लिए बार-बार सरकार से आग्रह कर रहे थे, उनको इसके लिए बड़ी राहत मिली है। साथियों मेरे हाईकोर्ट ने प्रारंभिक परीक्षा के परिणाम को किया है रद्द, साथ ही विवादित 5 प्रश्नों को भेजा विशेषज्ञ कमेटी के समक्ष। जस्टिस महेंद्र गोयल ने ये आदेश दिए हैं। अंकित कुमार शर्मा व अन्य की याचिका पर दिए आदेश। याचिकाकर्ता की ओर से अधिवक्ता राम प्रताप सैनी ने रखा था अपना पक्ष, और वहीं RPSC आयोग की ओर से अधिवक्ता अमित लुभाया ने अपना पक्ष रखा। साथियों मेरे 25 और 26 फरवरी को आयोजित होनी थी आरएस मुख्य परीक्षा 2021। आरएस मुख्य परीक्षा 2021 जो कि 25 व 26 फरवरी को आयोजित होनी थी। प्री एग्जाम जो कि 27 अक्टूबर को आयोजित हुआ था, उसका परिणाम जो जारी हो चुका था वो परिणाम को रद्द कर दिया गया। लगभग 20,000 अभ्यर्थी आरएस मुख्य परीक्षा में बैठने वाले हैं। साथियों 21 फरवरी 2022 को मुख्यमंत्री श्री अशोक गहलोत ने मुख्य परीक्षा आरएस मुख्य परीक्षा को समय पर कराने के आदेश दिए थे। उन्होंने अपने आदेश में क्या कहा था? 21 फरवरी 2022 को सभी भर्तियां निश्चित समय में पूरी करना राज्य सरकार की प्राथमिकता है। आरएस मुख्य परीक्षा स्थगित करने की मांग न्यायोचित नहीं है। मुख्यमंत्री राजस्थान सरकार, इसमें लिखा मुख्यमंत्री श्री अशोक गहलोत ने कहा कि प्रतियोगी परीक्षाएं समयबद्ध रूप से आयोजित कर सभी भर्तियां एक निश्चित समय में पूरी करना राज्य सरकार की प्राथमिकता में है।
इसी के तहत राजस्थान लोक सेवा आयोग एवं राजस्थान कर्मचारी बोर्ड द्वारा भर्ती कैलेंडर जारी कर उसके अनुरूप कर परीक्षाओं का आयोजन किया जा रहा है। आरएएस मुख्य परीक्षा का आयोजन 25 व 26 फरवरी 2022 को RPSC के कैलेंडर के अनुसार किया जा रहा है। मुख्य परीक्षा में शामिल हो रहे अधिकांश अभ्यर्थी चाहते हैं कि परीक्षा तय समय पर हो। परीक्षा स्थगित होना अधिकांश परीक्षार्थियों के हित में नहीं है, क्योंकि इससे उन पर आर्थिक एवं मानसिक दबाव पड़ेगा। ऐसे में कुछ अभ्यर्थियों द्वारा की जा रही मुख्य परीक्षा को स्थगित करने की मांग न्यायोचित नहीं है। इसके साथ ही मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने कहा कि आरएएस की भर्ती प्रक्रिया के तीन चरणों, प्रारंभिक परीक्षा, मुख्य परीक्षा एवं साक्षात्कार को एक वर्ष में पूरा करने के लिए प्रारंभिक परीक्षा व मुख्य परीक्षा के बीच 90 से 100 दिन का अंतराल रखना आवश्यक है। इससे अधिक अंतराल होने से तैयारी कर रहे अभ्यर्थियों पर अतिरिक्त दबाव पड़ता है। आरएस मुख्य परीक्षा का आयोजन समय पर नहीं होने से RPSC द्वारा जारी भर्ती कैलेंडर की अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में भी विलंब होने की आशंका है। पूर्व में भी वर्ष 2013 से लेकर 2021 के बीच आयोजित आरएस भर्ती परीक्षाओं को लेकर न्यायालय में वाद दायर होने से भर्ती प्रक्रिया पूरी होने में विलंब हुआ है। मुख्यमंत्री ने कहा कि आरएस भर्ती 2021 की प्रारंभिक परीक्षा का आयोजन 27 अक्टूबर 2021 को हुआ था और परिणाम 19 नवंबर 2021 को जारी किया गया। ऐसे में मुख्य परीक्षा की तैयारी के लिए अभ्यर्थियों को पर्याप्त समय मिला है। मुख्य परीक्षा की तिथि बढ़ाने की मांग कर रहे अभ्यर्थियों को कहना भी तर्कसंगत नहीं है कि परीक्षा के पाठ्यक्रम में बदलाव के कारण उन्हें तैयारी का पूरा समय नहीं मिल पाया, क्योंकि राजस्थान लोक सेवा आयोग द्वारा पूर्व में यह स्पष्टीकरण जारी किया जा चुका है कि पाठ्यक्रम में थोड़ा सा भी बदलाव वर्तमान परिस्थितियों के अनुरूप किया गया सामयिक बदलाव है। नए शामिल किए गए टॉपिक पुराने विषयों से जुड़े हुए ही हैं तथा परीक्षा का अधिकांश सिलेबस सेम है। इससे मुख्य परीक्षा में बैठ रहे अभ्यर्थियों को किसी तरह की परेशानी नहीं होगी। श्री अशोक गहलोत ने कहा कि राज्य सरकार ने प्रतियोगी परीक्षाओं के सुचारू आयोजन पर सुझाव देने के लिए कुमावत कमेटी का गठन किया था। इस कमेटी की सिफारिशों के अनुरूप RPSC भर्ती कैलेंडर के आधार पर परीक्षाओं का आयोजन कर रही है। उन्होंने कहा कि भर्ती प्रक्रियाओं को समयबद्ध तरीके से पूरा करने की राज्य सरकार की प्रतिबद्धता के कारण वर्तमान सरकार द्वारा अभी तक एक लाख युवाओं को सरकारी विभागों में नियुक्तियां प्रदान की गई हैं और विभिन्न विभागों की लगभग एक लाख से अधिक भर्तियां प्रक्रियाधीन है। तो ये तो साथियों दिया था अशोक गहलोत ने जो 21 फरवरी 2022 को आरएस मेंस एग्जाम को लेकर अपना आदेश। साथियों वहीं हाईकोर्ट ने अपना फैसला सुनाया है। हाईकोर्ट ने फैसला दिया है कि ras pre exam 2021 के रिजल्ट को रद्द किया जाए।
तो इस, इससे लगता है कि आरएस मेंस जो एग्जाम है उसकी परीक्षा तिथि भी बढ़ेगी। आरएस भर्ती 2021 प्री परीक्षा का रिजल्ट रद्द कर दिया गया है। मेंस एग्जाम की डेट बढ़ने की पूरी संभावना है। तो मेरे साथियों, कुछ अन्य अभ्यर्थी भी शामिल हो सकते हैं मेंस एग्जाम के लिए। तो आप सभी को UV Competitions परिवार की तरफ से मेंस एग्जाम की शुभकामनाएं और थैंक यू सो मच। जुड़े रहिए हमारे साथ आरएस एग्जाम्स के अन्य अपडेट्स के लिए। मिलता हूँ एक नए वीडियो के साथ अपने YouTube चैनल UV Competitions पर। और साथियों, यदि आपको वीडियो अच्छा लगा है और अभी तक आपने हमारा चैनल UV Competition सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही हमें इंस्टाग्राम और टेलीग्राम पर भी ज्वाइन करें। थैंक यू सो मच, धन्यवाद। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। ब्रेकिंग न्यूज आपके लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है, आरएस एग्जाम्स के सभी अभ्यर्थियों के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है।